कार इंट्रोडक्षिन चलो जानते हैं कार के बाहरी पुर्जे हेड लाइट कार के आगे के हिसे में लगी हुई ये लाइट अंदेरे में रास्ता दिखाती है हेड लाइट में अपर और डिपर लाइट होती है अपर लाइट की रोशनी में दूर तक नजर आता है और डिपर लाइट की रोशनी में करीब का रास्ता दिखाई देता है रात में पोवर्टिक करते समय या आगे से आने वालों को सतर करने के लिए अपर और डिपर लाइट इस्तमाल करते हैं Side Indicator गाड़ी के आगे के हिस्से और पिछले हिस्से में भी होते हैं ये lights औरेंज कलर के होते हैं Side Indicator आगे पीछे लोगों को दाए बाए बुढने की जानकारी देकर सतर करते हैं Tail Light तेल यानि पूँच गाड़ी के पीछे वाली lights को Tail Light कहते हैं Tail Light में Brake Light, Reverse Light और Side Indicator होते हैं Brake Light ब्रेक दबाने पर ये light जलती है और पीछे के गाड़ी को सावधान करती है Reverse Light गाड़ी को पीछे लेते समय लोगों को सतर्क करती है Logo गाड़ी कौनसी कम्पनी की है ये हमें गाड़ी के लोगों से पता चलता है उदारन T मतलब Tata, H मतलब Hyundai, S मतलब Suzuki Bumper बंपर ये गाड़ी के आगे के हिस्से का सबसे महत्वपूर्न हिस्सा है Accident के समय बंपर गाड़ी को जादा नुकसान से बचाता है Rear Bumper रियर मतलब पीछे Rear Bumper ये गाड़ी के पीछे हिस्से में होता है गाड़ी को अगर पीछे से टक्कर लगे तो ये Bumper धक्का सहन कर लेता है और उसके वज़ा से गाड़ी को जादा नुकसान नहीं होता है Vehicle Registration Number Vehicle Registration या Identification Plate ये प्लेट गाड़ी की पहचान बताता है यहाँ प्लेट गाड़ी के आगे और पीछे होती है चलो देखे ये नंबर क्या बताते है शुरू के दो अंग्रेजी अक्षर गाड़ी कौनसे राज्य से है ये हब बताते है उसके बाद के दो अंक राज्य के जिले का कोड होता है अंध के चार नंबर गाड़ी का नंबर होता है बाहन संक्या जादा होने पर ये नंबर पर्याप नहीं होते इसलिए इनके आगे अंग्रेजी आल्फबेट जोडते है उधारन के लिए MH12FQ3960 MH मतलब महाराश्रा, 12 या पुने जिले का कोड है और FQ3960 ये गाड़ी का नंबर है बॉनेट ये गाड़ी का बॉनेट है इसमें इंजिन और अलग-अलग भागों की एसेंबली होती है साइट मिरर गाड़ी के दोनों बाजू में साइट मिरर होते है साइट मिरर से गाड़ी के पीछे का दुरुष्य दिखाई देता है विंस्क्रीन विंस्क्रीन मतलब गाड़ी के आगे वाला काँच काँच को साफ रखने के लिए वाइपर का इस्तमाल करते हैं रियर विंड स्क्रीन गाड़ी के पीछे वाली काँच को रियर विंड स्क्रीन कहते हैं फ्रंट डॉर ड्राइवर और को ड्राइवर सीट के दर्वाजे को फ्रंट डॉर कहते हैं Ignition Switch Ignition Switch में चाबी घुमा कर गाड़ी स्टार्ट की जाती है A, B, C याने Accelerator, Brake, Clutch Accelerator गाड़ी की गती यानी स्पीड कम जादा करने के लिए काम आता है Brick, Brick गाड़ी को रुकने के लिए या गाड़ी की कती को नियंद्रन में लाने में काम आता है Clutch, Clutch इंजिन और Gearbox के बीच में होता है Gear बदलते समय ये इंजिन की पावर यानी शक्ती जोडने और तोडने के लिए काम आता है Quarter Panel Quarter Panel ये गाड़ी के पीछे वाले दर्वाजे और डिकी के बीच में बिठाया जाता है Fill Cap Fill मतलब भरना जिस हिस्से से गाड़ी के अंदर पिट्रोल या डीजल भरते हैं उसके धकन को fill cap कहते हैं Mud Flap गाड़ी को कीचर से बचाने के लिए मड़ फ्लाप का उप्योग होता है Exhaust Pipe Exhaust Pipe इंजिन के अंदर इंदन जलने पर निर्मान होने वाले दुवे को exhaust कहते हैं उसे बाहर फेकने के लिए exhaust pipe का इस्तमाल होता है Tire Tire पर पूरे गाड़ी का भार होता है Tire के खूमने पर ही गाड़ी को गती मिलती है